गुड मॉर्निंग friends, स्वागत है आपका अपने YouTube channel MNG studio पर। आज हम 21 और 22 अगस्त दो दिन के current affairs के सवाल देखने वाले हैं, जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। सो channel पर नए हैं तो channel को subscribe करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। लूना 25 किस देश का मिशन था जो चंद्रमा पर क्रैश हो गया? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, रूस का लूना 25 मिशन था जो चंद्रमा पर क्रैश हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सरकार ने आदिवासी गांव मुख्य सड़कों से जोड़ने के लिए भगवान बिरसा मुंडा जुड़ाव योजना शुरू की है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, महाराष्ट्र ने शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश ने यूनिवर्सल पेंशन योजना प्रारंभ की है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बांग्लादेश ने प्रारंभ की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आईसीसी ने क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए कौन सा शुभंकर लॉन्च किया है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, क्रिक्टोवर्स शुभंकर लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में इलेक्ट्रॉनिक और आईटी मंत्रालय ने ग्राफीन अरोरा कार्यक्रम कहाँ लॉन्च किया है? इसका आंसर है option number C, Kerala Kochi में लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांव atlas the biodiversity atlas of mayor village कहाँ लॉन्च किया गया था? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गोवा में लॉन्च किया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। उत्तराखंड के राज्यपाल द्वारा उद्घाटन की गई परियोजना का नाम क्या है? इसका आंसर है option number B, project lab परियोजना का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बूढ़ा अमरनाथ यात्रा कहाँ होती है? इसका आंसर है option number A, Jammu and Kashmir में बूढ़ा अमरनाथ यात्रा होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। दुती चंद पर कितनी साल का प्रतिबंध लगाया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चार साल का दुती चंद पर प्रतिबंध लगाया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बेंगलुरु में भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर का उद्घाटन किया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। बटर फेस्टिवल किस राज्य में संपन्न हुआ है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उत्तराखंड में बटर फेस्टिवल संपन्न हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 20 अगस्त को राष्ट्रीय सद्भावना दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में जनधन खातों की संख्या लगभग कितनी हो गई है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 50 करोड़ जनधन खातों की संख्या हो गई है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। भारत की पहली हाइड्रोजन बस कहाँ शुरू होगी?
इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लेह में भारत की पहली हाइड्रोजन बस शुरू होगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। वीमेंस फीफा वर्ल्ड कप 2023 का खिताब किसने जीता है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, स्पेन ने वीमेंस फीफा वर्ल्ड कप 2023 का खिताब जीता है। ये थे दो दिन के करंट अफेयर के सवाल। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी टाइम पर। Bye, have a nice day.